गाइस मैं हूँ प्रीति और आप सभी का pihu prince world में स्वागत है। आशा करती हूँ आज का दिन आपका शुभ बीत रहा होगा। आज के वीडियो में बातें करेंगे कि 10 गलतियाँ जो हर किसी mother के लाइफ में होती है breastfeeding के टाइम पे और जो कि मेरे टाइम पे भी हुई थी। मैं अपने एक्सपीरियंस भी शेयर करूँगी और जो मुझे हालांकि एक्सपीरियंस किया है वो भी आपको शेयर करूँगी। वीडियो जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए अंत तक बने रहेगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, हर कोई जो न्यूली mother होता है ना, उसे कुछ नहीं आइडिया होता है। इनफैक्ट मुझे भी कोई आइडिया नहीं था। जब मेरी पीयू मेरे हाथ में आई तब मुझे ल-, ना breastfeeding करवाने आती थी, ना उसे पकड़ना आता था, ना कुछ आता था। जितनी सारी मैंने मिस्टेक्स की है, जितनी सारी दस जो गलतियाँ बताने वाली हूँ वो सब करते हैं और जो भी नई मदर्स होती है। इसलिए मैं कहती हूँ कि थर्ड ट्राइमेस्टर के टाइम पे ही आपको breastfeeding सीख लेना चाहिए। जो भी मैं आपको बताऊंगी सब करते हैं और मेरे से भी हुई थी वो ग-, गलतियों को मैंने रेक्टिफाई किया और आज देखिए मैं आप लोग का ना breastfeeding वीडियोस बनाती हूँ, आपको वीडियो के थ्रू सिखाती हूँ। मैंने उससे, उस गलतियों से सीखा और आपको वो गलतियाँ करने से मना करती हूँ और वही गलतियाँ रिपीट ना हो इसलिए मैंने प्रिंस के टाइम में बहुत सारी रिसर्च किया, बहुत सारी चीज़ें किया। इस वजह से आपके साथ मैं ये सारे वीडियो शेयर कर पाती हूँ। फर्स्ट गलती कि, अ, जब प्रेगनेंसी होती है हमारी, उस टाइम से ना हमें अ, जो निप्पल का है वो मसाज करना चाहिए और निप्पल को थोड़ा सा पुल करना चाहिए, रिवर्स निप्पल प्रेशर्स करने चाहिए, जिसकी वजह से जो निप्पल है ना अच्छी तरीके से बाहर रहे और बच्चे को पीने में मदद करे। वो गलती सब मदर्स करती है क्योंकि ये सब उनको बताया ही नहीं जाता है करना चाहिए, तो वो कैसे करेंगी। इस वजह से उनके जो निपल्स होते हैं वो फ्लैट होते हैं, इन्वर्टेड होते हैं। ये सारी जो चीज़ें हैं वो पहले से ही करनी चाहिए। Friends, second mistake, proper latch नहीं मालूम होना, ये सब मदर्स को होता है और मुझे भी हुआ था। पीहू को मैं अच्छे से लैच नहीं कर पाती थी, वो रोती थी तो फिर, अम, मुझे सही से लैच करना नहीं आता था, किस पोजीशन में बैठ के उसे लैच करवाना है, दूध पिलाना है, वो नहीं आता था। सही लैच ना सीखने की वजह से वो है ना बहुत ज़्यादा मतलब कि टाइटली कट करती थी, जिसके वजह से वहाँ पर ज़ख्म हो जाता था। नंबर थ्री जो हर मदद करती है कि, अ, वहाँ पर एकदम पेन हो रहा है, बच्चा काट रहा है, फिर भी उसके बावजूद भी उसे दूध पिलाते रहना। पॉइंट नंबर फोर, जब बच्चा बहुत रोता है, ब्रेस्ट पर पीने के बाद, आपका दूध पीने के बाद भी रोने लगता है, तो आपको किसके पास जाना चाहिए?
आप बोलोगे कि डॉक्टर के पास जहाँ हम लोग ने डिलीवरी करवाई या फिर बच्चे के डॉक्टर के पास नहीं, आप दोनों आपको जाना चाहिए लैक्टेशन कंसल्टेंट्स के पास। वो आपको सही गाइडेंस देंगे कि breastfeeding किस तरह से करवाना है, किस तरह से आपका breast milk बढ़ेगा। मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, पर आप है ना लैक्टेशन कंसल्टेंट के पास जाओगे तो आपको ज़्यादा आराम होगा। जिस जो मेरे को कोई आइडिया नहीं था उस टाइम पे, अब मैंने बहुत सारी रिसर्च करके ये सारी जानकारी इकट्ठी की है, जो आपको अगर आप थर्ड ट्राइमेस्टर में हैं तो ये सारी चीज़ें जान सकते हो। फ्रेंड्स, वो इसलिए कि कई बार क्या होता है कि आप है ना बच्चे के डॉक्टर के पास जाते हैं तो बच्चे के डॉक्टर क्या बोलते हैं कि आपका जो मिल्क सप्लाई है वो कम है, इस वजह से बच्चे को लैक्टेशन चालू कर दो, और वो नहीं बताते कि आपका जो मिल्क सप्लाई किस तरह से बढ़ सकता है और अगर आप लैक्टोजन चालू करोगे तो आपका जो मिल्क सप्लाई है और कम होते जाएगा। इसलिए आपको लैक्टेशन कंसल्टेंट्स के पास ही जाके अपना चेकअप करवाना चाहिए। Mistake नंबर फाइव, बहुत सारे कल्चर्स में ये है कि पानी नहीं दिया जाता। मुझे भी नहीं दिया जा रहा था, बहुत कम मात्रा में दी जाती थी, क्योंकि कहते थे कि जब पेट है बहुत बढ़ जाएगा, पेट बढ़ जाएगा तो वैसा का वैसा ही रहेगा। पर ये सब गलत है। मैंने बहुत सारे वीडियोस में आपको बताया है कि पानी की कमी की वजह से breast milk सप्लाई भी कम हो जाता है, क्योंकि 80% पानी और 20% ही मिल्क होता है। अगर आप पानी कम पियोगे तो उसकी वजह से breast milk सप्लाई कम आएगा और बच्चा ज़्यादा भूखा रहेगा। Mistake नंबर सिक्स, जब है ना माँ को बहुत ज़्यादा पेन होता है ब्रेस्ट में और उसके वजह से माँ बच्चे को दूध नहीं पिला पाती, तो फैमिली वाले क्या बोलते हैं कि उसे गाय का जो दूध है उसे ट्वेंटी परसेंट गाय का दूध और एटी परसेंट पानी मिक्स करके बच्चे को दे दो। लेकिन ये जो mistake है वो बहुत ही गलत है, क्योंकि इससे वजह से बच्चे को बहुत ज़्यादा सीवियर जुलाब शुरू हो सकता है, बच्चा हॉस्पिटलाइज हो सकता है। बच्चे को ऐसा नहीं देना है। अगर आपको है ना देना ही है तो टॉपअप दो जो जो मार्केट में अवेलेबल है, डब्बे में जो आता है वो दो, क्योंकि वो माँ के दूध के करीब होता है, बच्चे को ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होती। गाय का दूध बच्चे को हज़म नहीं हो सकता है, क्योंकि एक साल तक बच्चे का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो सही से वर्क नहीं करता है। एक साल के बच्चे के, एक साल के बाद बच्चे का वर्क करता है, सही से करता है, उसके बाद आप दे सकते हो, शहद हो गया, गाय का दूध हो गया, एनिमल मिल्क दे सकते हो। ये गलती मैंने पीहू के टाइम पे की थी, इसके वजह से पीहू का जो बहुत ज़्यादा जुलाब होने लगा था, उसे ग्रीन पॉटीज़ चालू हो गई थी, बहुत ज़्यादा हो रहा था इस वजह से।
नंबर सेवन, आप अपने जो चीज़ें हैं, जो गलतियाँ हैं, वो अपने फैमिली मेम्बर्स को डिस्कस कर सकते हो, पर वो जो चीज़ें हैं वो अच्छे मतलब कि डॉक्टर से ही कंसर्न कीजिए, क्योंकि है ना जो जब सपोज़ आपको ब्रेस्ट पेन हो रहा है, निपल में पेन हो रहा है, तो फिर फैमिली मेम्बर्स आपको बोलेंगे कि ये नॉर्मल है, ये तो होता ही है, पर ऐसा नहीं है। जब पेन हो रहा है तो आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए, क्योंकि ये जो है वो आपके फैमिली मेम्बर्स आपको एज अ टॉन्ट की तरह, जो भी रिलेटिव्स आएगा वो एज अ टॉन्ट की तरह मारेगा, इसे दूध पिलाना ही नहीं आ रहा है। आ, फिर आपको ऐसा लगेगा कहीं ना कहीं कि आप कुछ तो mistake कर रहे हो, आपको कुछ आ ही नहीं रहा है। अब अगर सही से डॉक्टर के पास जाके पहले से ही कंसर्न करोगे तो वो सही वक्त पे इलाज हो जाएगा। Mistake नंबर नाइन, बहुत सारी मदर्स को है ना ये सजेशन दिया जाता है जिसके इन्वर्टेड निप्पल है कि सिरिंज लीजिए और उसके ऊपर का जो टॉप का आगे जहाँ इंजेक्शन लगता है वो एरिया कट करके जो वो है उसको थोड़ा सा स्मूथ करके निप्पल के ऊपर लगा के फिर प्रेशर की तरह प्रेशर से खींच के बाहर निकाले। इस प्रोसेस में है ना बहुत पेन होता है, कभी-कभी खून आ जाता है। इसके अलावा आप है ना निपल शील्ड का यूज़ कीजिए। ये निपल शील्ड अब भी मुझे पता चला है, पहले नहीं पता था। इस वजह से ये आप है ना बहुत सारी मदर्स के साथ ये सारी चीज़ें होते हैं, इस वजह से मैं आज इस वीडियो में बता रही हूँ। इसके अलावा आप है ना निपल पुलर मिलता है मार्केट में, वो यूज़ कर सकते हो। वो एकदम हेल्दी तरीके से आपका निप्पल आगे पुल कर देगा। और मसाज होते हैं ढेर सारे, जिसकी वजह से वो निप्पल आगे आ सकता है। अब ये सब फालतू की चीज़ें ट्राई करने से सिर्फ ज़ख्म होगा और कुछ नहीं होगा। फ्रेंड्स mistake नंबर टेन, आप है ना अपने ब्रेस्ट को ज़्यादा इंगॉर्जमेंट के लिए रख देते हो, मतलब कि ज़्यादा ओवरलोडेड दूध रखते हो, ये गलत है। मेरे टाइम पे भी मुझे नहीं मालूम था कि है ना दूध निकालना चाहिए, और उससे निकालोगे तो वहाँ पर गांठें बन जाएगी। अगर वो दूध कि हैंड एक्सप्रेशन से निकाल रहे हो, कभी-कभी कर रहे हो तो हैंड एक्सप्रेशन से निकाल सकते हो। अगर ज़्यादा हैंड एक्सप्रेशन करने से है ना आपके जो ब्रेस्ट है वो ना लटकने लगती थी लगती है। ये चीज़ें मुझे किसी ने नहीं बताया था। अगर आपको ज़्यादा मिल्क सप्लाई हो रहा है, ज़्यादा मिल्क बन रहा है तो breast pump यूज़ कर सकते हो आप, जिसके वजह से आपका जो इंगॉर्ज हो रहा है ज़्यादा वो कम होगा। फ्रेंड्स कभी-कभी क्या होता है कि अगर आपको निप्पल क्रैक है, इन्वर्टेड निप्पल है, तो अगर आपका ज़्यादा इंगॉर्ज होगा तो है ना वहाँ पर क्रैक्स और बढ़ेंगे। जैसे आपका जो ब्रेस्ट है ज़्यादा दूध भरने की वजह से ज़्यादा बड़ा हो जाता है और उसके वजह से जो निप्पल पे क्रैक्स है ना वो भी फटने लग रहे हैं, वैसा होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। फ्रेंड्स आज के वीडियो में मैंने ना अपने प्रॉब्लम्स भी शेयर किया, जो जो मैंने फेस किए थे पीयू के टाइम पे वो अभी शेयर किया है, और और वो बेसिकली लोगों को कैसे प्रॉब्लम्स होते हैं वो भी शेयर किया है। आज मुझे खुशी खुशी होती है कि है ना मैं ये ऐसे वीडियोस बना के आप लोग के साथ शेयर करती हूँ ताकि आप लोग ये सारे प्रॉब्लम फेस ना करें। फ्रेंड्स चलिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज का वीडियो यहीं तक था, होप सो अच्छा लगा रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, चलिए बाय। मैं pihu prince, यहाँ तक वीडियो देखा है तो धन्यवाद।